नमस्कार सर, मेरा नाम Raju है। एक बेहतरीन क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में पूछा गया है कि एक्चुअल जी डी पी ग्रोथ तीन चार परसेंट है तो सेंसेक्स ज़्यादा से ज़्यादा पाँच छः परसेंट का रिटर्न देगा, बारह से बीस परसेंट तक कैसे रिटर्न दे सकता है? पहले जब जी डी पी आठ नौ परसेंट हुआ करता था तो बारह से चौदह परसेंट का रिटर्न सेंसेक्स में मिल जाता था, पर इतना ज़्यादा तो हो नहीं सकता है। इसके बारे में देखते हैं कि मार्केट रिटर्न का मतलब क्या होता है। इसमें दो चीज़ जुड़ता है, पहला जी डी पी और दूसरा इन्फ्लेशन। सिर्फ जी डी पी जी डी पी के खेल से मार्केट नहीं चलता है, इन्फ्लेशन भी जुड़ता है। कैसे? मान लेते हैं कि जी डी पी पाँच परसेंट का मतलब क्या है, मान लेते हैं कि किसी कंपनी का पिछले साल बाइक एक लाख बिका और अगले साल एक लाख पाँच हज़ार बाइक बिका, तो पाँच परसेंट का जो ग्रोथ हुआ ना, इसको लगभग ग्रोथ के मामले में रखेंगे। अब वही गाड़ी का इन्फ्लेशन आठ परसेंट बढ़ गया, मतलब पहले जो बाइक एक लाख में मिलता था अब वो आठ हज़ार अधिक में मिलता है। जानते ही हैं कार बाइक किस तरह से दस परसेंट, आठ परसेंट, सात परसेंट इस तरह से सालाना उसका रेट बढ़ जाता है, तो एक लाख आठ हज़ार का चीज़ मिलता है। तो इन्वेस्टर के और आम आदमी के जेब से पैसे निकल के गए, कंपनी के पास गए, तो आठ हज़ार यहाँ गया और ज़्यादा बाइक बिका, मतलब एक लाख के तुलना में एक लाख पाँच हज़ार बिका, तो पाँच परसेंट ये हुआ और आठ परसेंट ये हुआ, तो दोनों मिला के तेरह परसेंट के रेट से सेंसेक्स में ग्रोथ दिखेगा। तो अगर मार्केट में एक्चुअल में रिटर्न अगर लंबे समय में पंद्रह सोलह परसेंट का रिटर्न दिख रहा है तो एक्चुअल जी डी पी और इन्फ्लेशन दोनों मिला के ही वो ग्रोथ दिखने में आता है। शॉर्ट टर्म में एक साल, दो साल, तीन साल में आपको ऊपर नीचे दिखता होगा, लेकिन लंबे समय में पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल में वही रेट होगा जो पूरे कंट्री का जी डी पी होगा और इन्फ्लेशन होगा, दोनों का जोड़ होगा। एक चीज़ यहाँ पे मान लेते हैं कि आप कहीं भी पैसा लगाते हैं, एफ डी में, पोस्ट ऑफिस में, इंश्योरेंस में, पी पी एफ में, सेफ, सेफर, सेफेस्ट, जितना जगह जानते हैं, वहाँ ये सब पैसा मार्केट में ही आना है। और मार्केट में जब आएगा तो मेरा मानना है इन सब से दो गुना ज़्यादा रिटर्न होगा। चाहे सेंसेक्स का रिटर्न पाँच परसेंट हो, छः परसेंट हो, दस परसेंट हो, तब उसके तुलना में यहाँ पर जो रिटर्न है आधे से भी कम होगा। तो उस स्थिति में जो भी होगा, मार्केट में जो लंबे समय से रुके हुए हैं, टिके हुए हैं, उनको दो गुना से ज़्यादा रिटर्न मिलने जा रहा है। अब अगला क्वेश्चन आता है कि हमने म्यूचुअल फंड में नॉमिनी रजिस्टर नहीं किया है और हम अगर चल दें तो क्या होगा। तो इसको जानने के लिए पहले शत्रुघ्न सिन्हा का एक डायलॉग सुनते हैं। कहते हैं, अबे ओ चपड़गंजू, बोलते हैं ना, सबसे पहले ना नॉमिनी जाके रजिस्टर करना है भाई।
बाइक अगर सत्तर अस्सी के स्पीड में भी चलाना पड़े ना इस काम के लिए, तो एक बार चला लीजिए, चला के पहुंच जाइए कार्वी कैंप्स के ऑफिस में और रजिस्टर कर दीजिए, उनका एकदम सुंदर सा फोटो लेके जाइए, पैन कार्ड, आधार कार्ड, और उसके बाद रजिस्टर कर दिए। ऐसे तो कुछ लगता नहीं है, आप नाम लिखेंगे, साइन करेंगे, डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, हो गया नॉमिनी रजिस्टर, बस इतना ही काम है। अगर तो मान लो नॉमिनी रजिस्टर नहीं किया तो बहुत पंगा है। आप कहेंगे कि हम अपने वाइफ को नॉमिनी नहीं बनाना चाहते हैं, बगल वाली को सब कुछ देना चाहते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का भैया जवाब है, जो आपके मन में लड्डू फूट रहे हैं ना, उसका जवाब ये है कि भैया ऐसा ऑप्शन ही नहीं है कि आप बगल वाली को दे देंगे, वाइफ को जो लाए हैं सात फेरा लेके उसको आप नहीं देंगे और नॉमिनी रजिस्टर नहीं किया है जानबूझ के। ऐसा होता है, शादी हुआ है दो चार साल पाँच साल ऐसे चलते रहता है, तो ये ऑप्शन नहीं है। आपको ब्लड रिलेशन में या क्लोज रिलेशन में ही आपको नॉमिनी बनाना पड़ेगा। नहीं बनाए हैं तो पैसा किसी को नहीं मिलेगा, बाद में बहुत पेपरबाजी है, नॉमिनी को डिक्लेरेशन देना पड़ेगा, कौन बनेगा नहीं बनेगा, बहुत पंगा है। इससे बेहतर है कि आप जिसको मानते हैं चाहते हैं उनको बना दीजिए, पर दूसरे को चाहते हैं मानते हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपको ब्लड रिलेशन में देना पड़ेगा। अच्छा, ब्लड रिलेशन मतलब क्या हुआ भैया? इसका मतलब है कि घर में अगर आपका कभी चाकू से हाथ कट जाए तो सबसे पहले मलहम पट्टी करने के लिए कौन आएंगे, वाइफ आएगी या बगल वाली दौड़ के आएगी? तो आपका आंसर होगा भाई वाइफ ही आएगी, वाइफ ही करेगी, तो उसी को नॉमिनी बनाना है, दूसरे को आप नहीं बना सकते हैं। मान लेते हैं कि आपने रजिस्टर नहीं किया तो भारी मुसीबत नॉमिनी को झेलना पड़ेगा, बहुत पेपरबाजी है। कभी कभी तो ऐसा होता है कि थक हार के लोग छोड़ देते हैं। मान लीजिए पाँच हज़ार दस हज़ार है तो थक हार के छोड़ देते हैं, अरे कौन इतना पेपरबाजी करेगा, छोड़ दो। लेकिन आप नॉमिनी रजिस्टर्ड किए हुए हैं तो बहुत आसान प्रक्रिया है, वो दस हज़ार कम से कम जो छूटा हुआ पैसा है वहाँ पे पड़ा हुआ है वो तो मिल सकता है ना। तो ज़रूर रजिस्टर्ड करना है। अगर नॉमिनी रजिस्टर्ड है तो काफ़ी कम डॉक्यूमेंटेशन है, आपका वो प्रोसेस हो जाता है। और यहाँ पे अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो फुल पंगा है। अगर आपको ज़्यादा दिक्कत होता है, ज़्यादा बिजी हैं, तो इस नंबर पे व्हाट्सएप करेंगे, छोटा छोटा डॉक्यूमेंटेशन जो भी है हम आपको बोलेंगे, एक सप्ताह में रजिस्टर्ड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि एग्जिट लोड म्यूचुअल फंड में क्या है और क्यों होता है, मतलब ही क्या है इसका एग्जिट लोड। तो यहाँ पे देखते हैं, एक साल के पहले अगर आप म्यूचुअल फंड में पैसा लगा के निकालते हैं तो एग्जिट लोड देना पड़ता है, ए एम सी चार्ज कर लेता है। मान लेते हैं कि आपने एक लाख लगाया और वो एक लाख पंद्रह हज़ार हो गया और अभी आपका एक साल पूरा नहीं हुआ है, तीन सौ पैंसठ दिन पूरा नहीं हुआ है, और आप चाहते हैं कि हम पैसे को निकाल लें, मज़े कर लें इसका, तो मज़े कर लीजिए, लेकिन एक परसेंट का चार्ज ग्यारह सौ पचास रुपया देना पड़ेगा। आप कहेंगे कि हम नहीं देना चाहते हैं, नहीं देना चाहते हैं तो तीन सौ छियासठ दिन होने दीजिए, तीन सौ छियासठ दिन हो गया, अब निकाल लीजिए, ये ग्यारह सौ पचास रुपया नहीं कटेगा। अलग अलग ए एम सी का अलग अलग ड्रामा है। ड्रामा नंबर वन, मोतीलाल ओसवाल जो है बोलते थे कि एग्जिट लोड नहीं था, एकदम बिल्कुल नहीं था, पहले नहीं था, लेकिन अब उन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया है कि पंद्रह दिन के पहले करेंगे भैया जी तो एक परसेंट का चार्ज काट लेंगे, सोलह दिन हो गया आप निकाल लीजिए, एक रुपया भी नहीं काटेंगे। एस बी आई के साथ ड्रामा कुछ अलग है। एस बी आई बोलते हैं कि तीन सौ पैंसठ दिन के पहले निकालेंगे तो एक परसेंट चार्ज काटेंगे ही काटेंगे, छोड़ेंगे नहीं। तीन सौ छियासठ दिन होने दीजिए। तो रिडीम करने के पहले ये देखना है कि भाई एग्जिट लोड इसका क्या है, टाइम टू टाइम चेंज होते रहता है। तो आपको ये देखना है कि रिडीम करते समय, अच्छा जब आपने खरीदा तभी टर्म कंडीशन छोटा छोटा अक्षर में स्टार मार्क करके वही अप्लाई होगा। ऐसा नहीं कि आपने आज परचेज किया S B I small cap, S B I mid cap, अभी बोल रहा है एक परसेंट का एग्जिट लोड है, ठीक है भाई आज किए, अब दो साल के बाद आप निकालने जा रहे हैं और उस समय एग्जिट लोड नील कर दिया तो आपका नील नहीं होगा। उस समय लिया उस समय समझा, आज जो लिया तो आज समझा जाएगा। तो देखना पड़ेगा कि आपने जब इन्वेस्ट किया था तब एग्जिट लोड किया था, जब आप रिडीम कर रहे हैं तो नॉर्मली इतना चेंज नहीं होता है, रिडीम कर रहे हैं तो ज़रूर देखना चाहिए कि एग्जिट लोड का टाइम पीरियड क्या है। अगर हो सकता है कि तीन सौ साठ दिन हुआ है तो रुक जाएंगे पाँच दिन छः दिन, तीन सौ छियासठ दिन होने देंगे तो वो जो पैसा एग्जिट लोड के रूप में कटना था वो नहीं कटेगा। लेकिन कोई बोलता है कि भाई हमको तो देना ही नहीं है लेकिन कट गया तो ये पैसा किसके पास गया, तो इसको अगर समझना है कि किसके पास गया, ये ग्यारह सौ पचास रुपया एग्जिट लोड आपका लग ही गया तो किसी ए एम सी के पास नहीं गया, किसी फंड मैनेजर के पास नहीं गया, या राजू जो वीडियो बना रहा है इसको पास नहीं गया, कहीं नहीं गया। होता क्या है, S B I small cap में यहाँ लाइव उदाहरण देखते हैं, टोटल पैसा चौदह हज़ार चौवालीस करोड़ रुपया टोटल पैसा है। हम देशवासियों ने S B I small cap में चौदह हज़ार चौवालीस करोड़ रुपया लगाया है। अब आपने पैसा रिडीम किया तो ग्यारह सौ पचास का जो चार्ज हुआ वो पैसा कहीं नहीं जाएगा, उस पैसे को बटोर करके इसी फंड में झोंक दिया जाएगा। तो चौदह सौ चौवालीस करोड़ प्लस ग्यारह सौ पचास रुपये इसी में झोंक दिया जाएगा। तो सारे इन्वेस्टर का वो पैसा एक एक पैसा, दस दस पैसा, पाँच पाँच पैसा ऐसे सब में बढ़ जाएगा, तो फंड का एन ए वी बढ़ जाएगा। मान लेते सब लोग रिडीम कर रहे हैं, एक साल के पहले कर रहे हैं, कर रहे हैं, करने दो भाई, जो रुका हुआ है, जो पेशेंस से बैठे हुए हैं, उनके पास पैसा वो बटोर बटोर के आता जाएगा। तो पैसा लगाए हैं तो लंबे समय के लिए इन्वेस्ट करना है, एग्जिट लोड से जरूर बचना है। कम से कम एक साल, दो साल, तीन साल के बाद पैसा निकालेंगे तो इस तरह का चार्ज नहीं आएगा। यहाँ पे इसीलिए बोला जाता है कि म्यूचुअल फंड क्या है, डिफिनेशन के तौर पे देखेंगे कि म्यूचुअल फंड को यदि आप देखेंगे कि किताबी लैंग्वेज में क्या मतलब है म्यूचुअल फंड का, तो म्यूचुअल फंड एक ट्रस्ट है। भारत देश में म्यूचुअल फंड एक ट्रस्ट है जो सारे यूनिट होल्डर इन्वेस्टर मिला के इसको चलाते हैं, और उन्होंने ए एम सी और फंड मैनेजर को नियुक्त किया है और कहा है कि हमारे पैसे को मैनेज करो, यहाँ कोई भी मलाई खा के नहीं जा सकता है। उसके बदले में सर्विस चार्ज जो एक प्रोफेशनल को मिलता है वो दिया जाएगा। फंड मैनेजमेंट चार्ज जो होता है एक्सपेंस रेशियो के रूप में एम सी को, फंड मैनेजर को, हमारे जैसे लोगों को, एडवाइजर को, आर एम को वो दिया जाएगा। बाकी मालिक जो हैं यूनिट होल्डर ही हैं। तो इसीलिए यहाँ पे म्यूचुअल फंड में भारत में इसको ट्रस्ट के रूप पे बोला जाता है। आपको इसी तरह म्यूचुअल फंड के बारे में और कुछ जानना है, इन्वेस्टमेंट के बारे में जानना है, तो इसी तरह कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछते रहिए, हम आंसर देते रहेंगे। आपको न्यू एस I P करना है, नया इन्वेस्टर हैं तो एस I P app को आप डाउनलोड करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ऐप का और मेरे सर्विस का लाइफ टाइम कोई चार्ज नहीं है। आप यदि म्यूचुअल फंड एडवाइजर हैं और पुराने काम कर रहे हैं, आप अपने बिजनेस को दस गुना ज़्यादा करना चाहते हैं, तो डिस्ट्रीब्यूटर ऐप को डाउनलोड करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ऐप का लाइफ टाइम कोई चार्ज नहीं है। आपको वीडियो अच्छा लगे तो व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी में दोस्तों के बीच इसे जरूर शेयर करें। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you so much.